Hi everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Class 12 का Fundamentals of Human Geography book का चैप्टर नंबर 10 Human settlement का पार्ट नंबर 4। पार्ट 1, 2 एंड 3 में हमने ये पढ़ा था कि रूरल सेटलमेंट किस तरह के होते हैं, क्या उनके प्रॉब्लम्स होते हैं, एंड then हमने पढ़ा था Urban settlement के बारे में। इस वाले हम वीडियो में पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ Urban settlement. तो अगर आपको पार्ट 1 पढ़ना हो, 2 या 3 या फिर इस पूरे बुक का कोई भी चैप्टर पढ़ना हो तो प्लेलिस्ट गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से जा कर के पढ़ सकते हैं। तो चलिए हमारा जो आज का टॉपिक है उसे हम स्टार्ट करते हैं। Types of urban settlement. Depending on size and services available and functions rendered, urban centres are designated as town, city, million city, conurbation and megapolis. तो ये किस चीज़ पे बेस्ट है, किस चीज़ पे डिपेंड करता है, साइज़ पे डिपेंड करता है, सर्विसेज वहाँ पे किस तरह के अवेलेबल है उस पर डिपेंड करता है, और क्या फंक्शंस हो रहे हैं अर्बन सेंटर्स में उसके अकॉर्डिंग उसे टाउन का नाम दिया जाता है, सिटीज़ या फिर मिलियन सिटी या कनर्बेशन या फिर मेगापोलिस। तो अब इन्हें बारी बारी से हम चलिए पढ़ते हैं। तो फर्स्ट है हमारा town. The concept of town can be best be understood with reference to village. तो जो कॉन्सेप्ट है टाउन का उसे हम काफ़ी अच्छे से अंडरस्टैंड करते हैं विथ कर सकते हैं with reference to village. Population size is not the only criterion. यहाँ का जो क्राइटेरिया है, पॉप-, जो पॉपुलेशन साइज क्राइटेरिया होता है सिर्फ वही इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके अलावा भी है, जैसे ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर था हमारा या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज जैसे कुछ था, तो वो सारी चीज़ें भी कुछ हो सकती हैं इंपॉर्टेंट, सिर्फ पॉपुलेशन साइज ही नहीं है। Functional, functional contrast between towns and villages में not always be clear cut. जो फंक्शनल कॉन्ट्रास्ट होते हैं टाउन्स और विलेजेस के वो हमेशा क्लियर कट नहीं होते, बट कुछ स्पेसिफिक फंक्शंस हैं, जैसे हो गया manufacturing, retail and wholesale trade और प्रोफेशनल सर्विसेज एग्जिस्ट इन टाउन्स। तो जो मैन्युफैक्चरिंग होता है, रिटेल, होलसेल ट्रेड और प्रोफेशनल सर्विसेज की हम बात कर लें तो ये हमेशा कहाँ पे एग्जिस्ट करता है, तो टाउन्स में एग्जिस्ट करता है। ठीक है, जो नेक्स्ट है हमारा टॉपिक वो है कौन सा, सिटी। तो हम देखते हैं सिटी क्या है। A city may be regarded as a leading town. ये क्या करता है, ये टाउन्स को लीड करता है, which has outspread in its local and regional rivals. In the word of Lewis Mumford, Mumford, Lewis Mumford के अकॉर्डिंग जो सिटी है वो क्या है, the city is in fact the physical form of the highest and most complex type of associative life. जो कॉम्प्लेक्स टाइप के लाइफ होते हैं, जो हाईएस्ट टाइप के लाइफ होते हैं, उस तरह का ये क्या है, फिजिकल फॉर्म है उनका जो सिटी है वो। Cities are much larger than towns. ये क्या होते हैं, टाउन से लार्जर होते हैं and have a greater number of economic functions. और इनके पास जो इकोनॉमिक फंक्शंस होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। They tend to have transport terminals, major financial institutions and regional administrative offices. इनके पास ट्रांसपोर्ट टर्मिनल्स होते हैं, मेजर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं और रीजनल एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज होता है। When the population crosses the 1 million mark, it is designated as million city. जब इनका पॉपुलेशन 1 मिलियन मार्क तक पहुंच जाता है तो इनको क्या नाम दिया जाता है, million city.
आगे हमारा कनर्बेशन। कनर्बेशन क्या है? तो कनर्बेशन है हमारा the term was coined by Patrick Geddes in 1915 and applied to a large area of urban development that resulted from merging of originally separate towns or cities. तो ये जो टर्म है कनर्बेशन का वो किसके द्वारा दिया गया है? वो पैट्रिक गेडिस के द्वारा दिया गया है 1915 में। और ये अप्लाइड कौन से एरिया पे होता है? तो उस अर्बन डेवलपमेंट एरिया पे होता है, अर्बन एरिया पे होता है जो बहुत सारे सेपरेट टाउन से, सेपरेट सिटीज से मिलकर के बनते हैं। इनका जो एग्जाम्पल है वो है Greater London, Manchester, Chicago and Tokyo. आगे हमारा million city. The number of million cities in the world has been increasing as never before. तो जिस तरह से आज तक कभी नहीं हुआ था, कभी नहीं इतना इंक्रीज किया था जो मिलियन मिलियन सिटी के नंबर्स है वो, तो आज उससे भी कहीं ज़्यादा जो मिलियन सिटीज़ के नंबर है वो इंक्रीज कर रहे हैं। तो फर्स्ट है London. London reached the million mark in 1800। तो जो लंदन है वो उस मिलियन मार्क तक कब पहुंच गया था? 1800। इसका पॉपुलेशन जो है वो मिलियन मार्क था। Followed by Paris in 1850, Paris 1850 में, New York in 1860 and by 1950 there were around 80 such cities. 1950 तक 80 ऐसे सिटीज़ हो चुके थे जिनमें जो पॉपुलेशन था वो कहाँ पहुँच गया था? 1 million mark. There were 162 million cities in mid seventies. Seventies में 162 मिलियन सिटीज़ हो चुके थे। And there was three fold increase in 2005। The number of reached to 438। 2005 में 438 पहुंच चुके थे मिलियन सिटी। 2060 की बात कर ले, 16 की हम बात कर ले तो उसमें 512 सिटीज़ थे जिनके पास 1 मिलियन तक इनहेबिटेंट्स थे। और 2013 जो हमारा आने वाला 2030 है उसका हम बात करें तो उसमें 662 जो सिटीज़ हैं वो ऐसे हो सकते हैं जिनका जो पॉपुलेशन होगा वो कितना होगा, 1 मिलियन हो सकता है। आगे हमारा megapolis. This Greek word meaning great city, इसका मतलब होता है great city, was popular popularised by Jean Gottmann. ये किसके द्वारा पॉपुलराइज्ड किया गया? Jean Gottmann 1957 and signifies super metropolitan region से exceeding as union of conurbations. तो ये बहुत सारे जो कनर्बेशंस होते हैं, सिटीज़ होते हैं, टाउन्स होते हैं, सिटीज़ टाउन्स से मिलकर के कनर्बेशन बना था हमारा, कनर्बेशन से मिलकर के ये सारे बनते हैं megapolis. The urban landscape stretching from Boston in the north to South Washington in USA is the best known example of megapolis. तो मेगापोलिस का जब बेस्ट एग्जाम्पल हमें हमसे कोई पूछे तो वो इसका है Boston in the north to south of Washington in USA. Okay, आगे हमारा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मेगा सिटीज़, इसका डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं। मेगा सिटी और megapolis. Megalopolis is a general term for cities together with their sub suburbs with a population of more than 10 million people.
जो मेगा सिटीज़ हैं वो क्या चीज़ है, तो बहुत सारे सिटीज़ से मिल करके बना है और यहाँ के पॉपुलेशन जो होगा वो कितना होगा, 10 million people. New York was the first to attain status of mega city by 1950। New York ने सबसे पहले ये अचीव किया था 1950 में। इनका जो पॉपुलेशन था वो कितना पहुंचा था, 10 मिलियन। तो एक्चुअली तो 10 मिलियन नहीं, 10 मिलियन से ज़्यादा हो गया था, 12.5 million. The number of mega cities is now 31। Now कितने हैं, 31 है। And the number of mega cities had increased in developing countries during the last 50 years vis a vis developed countries. तो बात कर ले हम डेवलपिंग कंट्रीज़ की, तो यहाँ पे जो मेगा सिटीज़ है वो काफ़ी ज़्यादा डेवलप कर रहे हैं, डेवलप्ड कंट्रीज़ में उतना नहीं कर रहे, ठीक है। अब आगे है हमारा problems of human settlement. Problems क्या है Human settlement के डेवलपिंग कंट्रीज़ में। The settlements in developing countries suffer from various problems. बहुत सारे प्रॉब्लम्स है such as unsustainable concentration of population, congested housing and streets, lack of drinking water facilities. तो ये इसके क्या है, प्रॉब्लम्स हैं Human settlement के डेवलपिंग कंट्रीज में। They also lack in infrastructure such as such as electricity, sewage disposal, health and education facilities. यहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी भी कमी है, लाइक इलेक्ट्रिसिटी हो गया, सीवेज डिस्पोजल हो गया, हेल्थ हो गया और एजुकेशन फैसिलिटीज़ हो गई, इन सारी चीज़ों में भी कमी है। आगे हम देखते हैं क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं। तो पहला प्रॉब्लम हमारा population, sorry, problems of urban settlement. Urban settlement के प्रॉब्लम्स के बारे में भी हम देखेंगे। People flock to cities to avail of employment opportunities and civic amenities. Peoples जो है वो Urban settlement में, अर्बन एरियाज में क्यों जाते हैं? बिकॉज वहाँ पे जो एम्प्लॉयमेंट है वो अवेलेबल होता है। Since most cities in developing countries are unplanned, but जो सिटीज़ हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ के वो बहुत ही ज़्यादा अनप्लान्ड होते हैं, इन्हें कोई भी किसी भी प्लानिंग के द्वारा नहीं बनाया जाता है। It creates severe congestion, shortage of housing, vertical expansion and growth of slums are characteristic features of modern cities of developing countries. यहाँ पे क्या होता है, शॉर्टेज ऑफ हाउसिंग, हाउसिंग की कमी होती है, वर्टिकल एक्सपेंशन होता है, जो स्लम्स एरियाज होते हैं वो ज़्यादा होता है। वर्टिकल एक्सपेंशन कहने का मतलब जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती है वो तो होती है, उनके साथ साथ क्या होता है छोटे छोटे स्लम्स एरियाज भी होते हैं जहाँ पे जो लोग गए हुए होते हैं माइग्रेट करके वो रहते हैं। In many cities an increasing proportion of the population lives in substandard housing, that is slums and squatter settlements. जो बहुत सारे सिटीज़ हैं उनमें क्या हो रहा है, कौन से पॉपुलेशन इंक्रीज कर रहे हैं, तो जो स्लम्स एरियाज में रहते हैं, स्क्वाटर सेटलमेंट्स में रहते हैं, उनका बहुत ज़्यादा राइज हो रहा है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर रहे हैं वो Urban settlement में। In most million plus cities in India 1 in 4 inhabitants lives in illegal settlements. बात कर लें हम 1 million plus cities in India की, तो यहाँ पे 4 इनहेबिटेंट्स में 1 ऐसे होते हैं जो कि इलीगल सेटलमेंट्स में रहते हैं, which are growing twice as fast as rest of cities. और जो ये सिटीज़ में रहने वाले जो इलीगल सेटलमेंट है, इलीगल लोग हैं, इलीगल सेटलमेंट में जो लोग रहते हैं वो दुगनी तेज़ी से जो है सिटीज़ में बढ़ रहे हैं। Even in the Asia Pacific countries, Pacific Asia Pacific countries में क्या हो रहा है, around 60% of urban population lives in squatter settlements. जो 60% पॉपुलेशन है अर्बन पॉपुलेशन में वो कहाँ रहती है, स्क्वाटर सेटलमेंट में रहती है, स्लम्स एरियाज में रहती है।
आगे हमारा economic problems. The decreasing employment opportunities in the rural as well as smaller urban areas of developing countries consistently push the population to urban areas. जो डिक्रीजिंग एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है रूरल एरियाज़ में as well as smaller urban areas में, वो क्या करती है, वो पीपल्स को पुश करती है अर्बन एरियाज़ में जाने के लिए। The enormous migrant population generates a pool of unskilled and semi-skilled labor force which is already saturated in urban areas. Urban areas में पहले से ही मतलब इतने ज़्यादा लोग भरे हुए हैं, लेकिन फिर भी वहाँ पे क्या हो रहा है, जो स्किल्ड लेबर है, सेमी स्किल्ड लेबर है, उनको मतलब वो उनको फोर अपनी तरफ फोर्स कर रहा है, अपनी तरफ पुल कर रहा है। आगे हमारा सोशियो कल्चरल प्रॉब्लम्स। ये क्या है, cities in the developing countries suffer from several social ills. बहुत सारे सोशल इल्स से ये सफ़र करते हैं डेवलपिंग कंट्रीज के cities. Insufficient financial resources fail to create adequate social infrastructure catering to the basic needs of huge population. तो जो फिनेंशियल रिसोर्सेज है वो क्या होता है, इनसफिशियंट होता है ताकि उनकी जो बेसिक नीड्स है वो कंप्लीट हो सके। बेसिक नीड्स कंप्लीट करने के लिए भी इनका जो फिनेंशियल रिसोर्सेज होता है वो जो सफिशियंट नहीं होता है। The available educational and health facilities remain beyond the reach of urban poor. जो अर्बन पुअर लोग हैं, जो स्लम्स एरियाज में रहते हैं, वो हेल्थ फैसिलिटीज़ तक का यूज़ अच्छे से नहीं कर सकते हैं, या फिर एजुकेशनल फैसिलिटीज़ हो गई, ये इनके लिए अवेलेबल तो सबके लिए होता है, बट ये इनके रिच से बाहर होता है, ये ये सारी चीज़ों का यूज़ नहीं कर पाते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। आगे हमारा health indices also present a gloomy picture in cities of developing countries. Health भी काफ़ी ज़्यादा ये देखने को मिलता है कि जो हेल्थ है वो भी मतलब अच्छे से नहीं मिल पा रहा है स्लम्स एरियाज के पीपल को डेवलपिंग कंट्रीज के सिटीज़ में। Lack of employment and education tends to aggravate the crime rates. जो लैक ऑफ एम्प्लॉयमेंट होता है, एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल पाती लोगों को, एजुकेशन नहीं मिल पाता अच्छे से लोगों को, तो इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से क्राइम रेट और भी ज़्यादा बढ़ता है। Male selective migration to the urban areas distorts the sex ratio in this cities. जो मेल सेलेक्टिव जो मेल लोग होते हैं, जो लोग होते हैं जो रूरल एरियाज से अर्बन एरियाज में जाते हैं, उनमें क्या होता है, उनमें ज़्यादातर लोग होते हैं जो मेल होते हैं, फीमेल नहीं होती हैं। तो इसकी वजह से जो अर्बन एरियाज है वहाँ पे जो सेक्स रेशियो है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। आगे हमारा इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम। इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम क्या है, the large urban population in developing countries not only uses but also disposes of huge quantity of water and all types of waste materials. तो जो अर्बन पॉपुलेशन है लार्ज डेवलपिंग कंट्रीज़ की, वहाँ पे क्या है, वहाँ पे सिर्फ क्वांटिटी ऑफ वाटर का यूज़ यूज़ नहीं होता है, इसके अलावा भी बहुत सारे वेस्ट मटेरियल्स का होता है। Many cities of developing countries even find it extremely difficult to provide the minimum required quantity of potable water and water for domestic and industrial uses. तो जो बहुत सारे ऐसे सिटीज़ हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ का जहाँ पे जो मिनिमम रिक्वायर्ड होता है क्वांटिटी ऑफ वाटर का, उसका भी, उसे भी वो प्रोवाइड नहीं करा पाते हैं, एंड वाटर फॉर डोमेस्टिक या फिर इंडस्ट्रियल यूजेस, सारी चीज़ों के लिए वाटर अच्छे से अवेलेबल नहीं होता है।
आगे हमारा an improper sewer system create unhealthy condition. तो ये जो इम्प्रॉपर सीवर सिस्टम हो गया वो क्या करता है, वो अनहेल्दी कंडीशन क्रिएट कर देता है। Massive use of traditional fuel in domestic as well as industrial sector severely pollutes air. तो जो मैसिव यूज़ होता है ट्रेडिशनल फ्यूल का, उसकी वजह से क्या होता है, डोमेस्टिक खाना बनाने के लिए हम जिस तरह से यूज़ करते हैं लकड़ी वगैरह का, तो उससे जो एयर, जो एयर है अर्बन एरियाज़ का वो काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूटेड होता है। The domestic industrial waste are either let into general sewers और dumped without treatment at unspecified location. तो जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रियल वेस्टेज होता है वो भी इधर से उधर ऐसे ही फेंक दिए जाते हैं, उनका भी कोई प्लानिंग नहीं होता है। Huge concrete structure erected to accommodate the population and economic play a very conductive role to create heat islands. अब हम आगे देखेंगे कि क्या है। Cities, towns and rural settlements are linked through the movement of goods, resources and urban people. Sorry, resources and people. तो सिटीज़, टाउन्स और रूरल सेटलमेंट्स होते हैं वो किस तरह से बहुत सारे गुड्स और रिसोर्सेज होते हैं उसके साथ जो है जुड़े हुए होते हैं, मूवमेंट से, इसके मूवमेंट से जुड़े हुए होते हैं। Urban rural linkage are crucial importance for sustainability of human development. और जो ये अर्बन रूरल लिंकेज है वो भी काफ़ी ज़्यादा होना ज़रूरी है, because अगर ये नहीं होगा तो फिर सारा चीज़ अच्छे से स्टेबल नहीं होगा, अच्छे से नहीं चलेगा। As a growth of rural population has outpaced the generation of employment and economic opportunities. जो ग्रोथ है रूरल पॉपुलेशन का वो क्या हो रहा है, outpaced the generation of employment and economic opportunities. Rural to urban migration has steadily increased, particularly in developing countries, which has put an enormous pressure on urban infrastructure structure and services that are already under serious stress. तो जो अर्बन पॉपुलेशन है वहाँ पे उतना अच्छा ग्रोथ नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से क्या है वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट नहीं है, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, इसकी वजह से क्या हो रहा है रूरल टू अर्बन माइग्रेशन हो रहा है और बहुत ज़्यादा ये इंक्रीज़ कर रहा है, पार्टिकुलरली कहाँ पे, डेवलपिंग कंट्रीज़ में। लेकिन जो अर्बन एरियाज़ है वहाँ पे ये चीज़ पहले से ही बहुत ज़्यादा सीरियस है, वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट तो मतलब मिल तो जाता है बट ये काफ़ी ज़्यादा सीरियस स्ट्रेस पहले से ही है। It is urgent to eradicate rural poverty and to improve the quality of living condition. ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो रूरल पॉवर्टी है उसको हटाया जाए और जो क्वालिटी है लिविंग कंडीशन का वो भी वहाँ का इम्प्रूव किया जाए, as well as to create employment and educational opportunities in rural settlement. और वहाँ पे क्या किया जाए, वहाँ पे जो क्वालिटी है लिविंग कंडीशन के वो इम्प्रूव करा जाए, एज वेल एज जो एम्प्लॉयमेंट है वो क्रिएट करा जाए, एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करा जाए, तब जाकर के जो सारी चीज़ें होंगी वो अच्छे से हो पाएगा। Full advantage must be taken of complementary contributions and linkage of rural and urban areas of balancing their different economic, social and environmental requirements.
ठीक है, तो ये था हमारे चैप्टर में और ये चैप्टर हमारा पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। और fundamentals of human geography book हमारा यहीं तक था, यही चैप्टर था लास्ट। तो गाइज आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो अच्छे से समझ में अगर आ गया होगा तो लाइक कमेंट एंड शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thank you so much, best of luck, और मिलेंगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में अगले किसी और बुक के साथ।